हाय गाइस, यहाँ मैं आपको एक क्वेश्चन एक्सप्लेन करूँगा, remove node from a BST। तो एक BST बना हुआ है, आपको उसमें से Node उड़ाना है, तो उसका एल्गोरिथम मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, क्योंकि यही एल्गोरिथम आपको सबमिट करना है, उसी से आपका क्वेश्चन एक्सेप्ट हो पाएगा। तो it is important you watch the video here. देखिएगा, तो तीन केसेस आपको हैंडल करने हैं। अगर जिसको आप रिमूव कर रहे हैं उसके ज़ीरो चाइल्ड हैं, उसका एक चाइल्ड है या उसके दो चाइल्ड हैं, ठीक है। जैसे ज़ीरो चाइल्ड वाले को रिमूव करना है, थर्टी को रिमूव करना है, तो कुछ नहीं है, बस उसे उड़ा दीजिए। किसी का एक चाइल्ड है, जैसे थर्टी सेवन है, एक चाइल्ड है, तो क्या होगा जब इसको उड़ाएँगे तो इसका पेरेंट यहाँ अटैच हो जाएगा। जिसका एक चाइल्ड है तो वो चाइल्ड उसके पेरेंट से अटैच हो जाएगा, ठीक है। जैसे एक और केस दिखा देता हूँ कि थर्टी सेवन का अगर ये चाइल्ड होता, थर्टी चाइल्ड होता, तो जब थर्टी सेवन उड़ता तो थर्टी ट्वेंटी फाइव से जुड़ जाता। अब जिसके दो चाइल्ड हैं, जैसे सेवेंटी फाइव के दोनों चाइल्ड हैं, तो पता है क्या करेंगे, ध्यान से सुनिएगा, उसकी लेफ्ट साइड का मैक्स निकालिए। सेवेंटी फाइव को उड़ाना है तो उसकी लेफ्ट साइड का मैक्स निकालिए, उस मैक्स को यहाँ डाल दीजिए सेवेंटी, तो सेवेंटी फाइव की जगह आ गया सेवेंटी, मैं इनफैक्ट काट के ही लिखता हूँ सेवेंटी, और लेफ्ट साइड का मैक्स रिमूव कर दीजिए, तो इससे इफेक्टिवली सेवेंटी तो यहाँ आ गया और सेवेंटी फाइव रिमूव हो गया। ये मैं आपको बता देता हूँ कि लेफ्ट साइड का मैक्स हम क्यों रिमूव कर सकते हैं, लेफ्ट साइड के मैक्स को क्यों यहाँ पर डाल सकते हैं, क्योंकि अगर लेफ्ट साइड का मैक्स यहाँ डलेगा तो लेफ्ट वाले तो अब भी छोटे रहेंगे, और वो लेफ्ट साइड का है तो राइट वाले अब भी बड़े रहेंगे, तो ये BST बना रहेगा, इसलिए हम लेफ्ट साइड का मैक्स यहाँ डाल सकते हैं। और लेफ्ट साइड के मैक्स को कभी जब उड़ाएँगे तो दो चाइल्ड वाला केस कभी नहीं आएगा। कभी क्यों नहीं आएगा? क्योंकि वो लेफ्ट साइड का मैक्स है और मैक्स के राइट नहीं होते, ठीक है, तो वो हमेशा सिंगल चाइल्ड वाली प्रॉब्लम में या जीरो चाइल्ड वाली प्रॉब्लम में आएगा। तो ये लॉजिक आपको इंप्लीमेंट करता है। मिलते हैं सोल्यूशन वीडियो में।